दो हजार चौबीस का लोग सभा चुनाओ भले ही अभी दूर है लेकिन देश की हर राचनितिक पार्टी साम दाम दंड भेद अपनाते हुए जनता को अपनी तरफ लुभाने में जुटी हुई है सताधारी भाचपा हो या उसकी मुख्य विरोधी कॉंग्रेस दोनों एक दूसरे पर आरोपों की बहुचार कर रही है ताजा मामला उपजा है एक ट्वीट से जिसे किया गया है कॉंग्रेस की ओफिशल ट्विटर हैंडल से ये विवादासपत ट्वीट बीजेपी और संग को टारगेट करते हुए किया गया है लेहाजा उनकी तरफ से भी सक्त प्रतिक्रिया का आना लाजबी था लेकिन पहले हम आपको उस ट्वीट के बारे में बताते हैं जिसके बाद एक बार फिर से कॉंग्रेस और भाचपा आमने सामने आ गई हैं इस ट्वीट में RSS की शॉर्ट पैंट में आग लगी हुई दिखाई गई है उसके नीचे लिखा है 145 days more to go यानी 145 दिन और कॉंग्रेस पार्टी ने फोटो शेयर करते हुए लिखा कि देश को नफरत के माहौल से मुक्त करने और RSSBJP द्वारा किये गए नुकसान की भरपाई को पूरा करने की लक्ष की दिशा में हम एक एक कदम बढ़ा रहे हैं अब कॉंग्रेस के इस ट्वीट के बाद BJP ने भी अपने आकरामक तेवर दिखाते हुए कॉंग्रेस सांसत राहुल गांधी और पूरी पार्टी को अपने निशाने पर ले लिया भाजपा के राश्वी प्रवक्ता संबित पात्रा ने कहा कि ये भारत जोड़ो यात्रा नहीं बलकि भारत तोड़ो और आग लगाओ यात्रा है इसके अलावा उन्हें कहा कि कॉंग्रेस क्या इस तस्वीर से ये संदेश देना चाहती है कि RSS और BJP के कारेकरताओं की केरल में हत्या की जाए और उन्हें वहां की राचनीती से इलिमिनेट किया जाए कि ये जो तथा कखित इनकी भारत जोडो रैली है यह अभी केरल में है केरल में किस प्रकार से जो संग के कारेकरता हैं उनकी कितनी हत्याएं हुई है इस विशह में आप जानते हैं आपको पता है कि किलिंग फील्ड ऑफ केरला के नाम से संग के कारेकरताओं की भारतिय जनता पार्टी के कारेकरताओं की एक विचार धारा के एक विचार परिवार की कारेकरताओं की हत्याएं हुई है और होती रही है इस तस्वीर के माध्यम से बहुत ही सोच समझ करके एक शडियंत्र के अंतरगत राहुल गांदी और कॉंग्रेस पार्टी ने एक संदेश भेजा है वहां के आतंकवादियों को कि आप जो संग के कारे करता हैं जो भाजब के साथ जुड़े हुए हैं कॉंग्रेस पार्टी ने इस बार सीधावार संग पर किया था लिहाजा वहां से भी बहुत ही करारा जवाब आया है दरसल कॉंग्रेस की ट्वीट पर रायपूर में डॉक्टर मनमोहन वैद ने कहा कि वो लोगों को नफरत से जोड़ना चाहते हैं वो लंबे समय से हमारे लि की कोशिश की लेकिन आरेसेस नहीं रुका और निरंतर बढ़ता रहा कि एक तो हेट्रेट से आप जोड़ना चाहते हैं कि हेट्रेट वो पाल रखे हैं बहुत पहले से और उनके बाप दादा जोंगी संग का बहुत किरस्कार किया अपने सारी ताकत के साथ संग को रोखने संगी के पाज निए शत्य सिद्धानत हैं सिद्धानतों लेकर जीवन बर चलने वाले व्रतस्ता एसे कारे करताहं की पीड़े की पीड़ी उसके लिए आवश्यक त्याग परिष्ण बल्दान करने वाश लोग तैयार होते रहें और समाज का स्वेश को मिलता रहा है लगा इस बयान पर कॉंग्रेस नेता जैराम रमेश ने प्रेस कॉंफरेंस में काहा कि अगर भाचपा, कंटेनर, जूते या टी-शर्ट के बारे में मुद्दा बनाना चाहती है तो ये दर्शाता है कि वो घबराय हुए हैं। बहराल कॉंग्रेस की भारत जुड़ो यात्रा का आच छटवा दिन है और आहुल गांधी की विदेशी ब्रैंड की टी-शर्ट से लेकर विवादित बयान देने वाले पादरी जॉर्ज पनईय से मुलाकात तक सब कुछ विवादों के घेरे में आ चुका है और भाचपा ने वाले दिनों में बढ़ता ही जाएगा